नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको Beti bachao beti padhao के अंदर जो 2 लाख रुपए की जो बात चल रही है कि सरकार 2 लाख रुपए देगी, ऐसा सभी लोग मान रहे हैं और इस फॉर्म को भर रहे हैं, उसी बारे में हम इस वीडियो में आपको जानकारी देंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। दोस्तों, हर जगह पर ये बातें चल रही है और फॉर्म को भरने के लिए मारामारी भी हो रही है। Beti bachao beti padhao इस योजना के फॉर्म को भरने के लिए लोग परेशान हैं, माता पिता परेशान हैं। वो चाहते हैं कि अपनी बेटी का फॉर्म जल्द से जल्द भर दे ताकि उन्हें भी 2 लाख रुपए उनके अकाउंट में मिल जाए। दोस्तों, आप तक भी ये खबर पहुंच गई होगी या हो सकता है आने वाले दिनों में आपके पास ये खबर पहुंचे और आप भी इस फॉर्म को भरने के लिए उतावले हो जाएं। तो बस इसी टॉपिक पर हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो चलिए हम आपको बताते हैं कि ये खबर झूठी है या सच्ची। तो दोस्तों, ये ministry of women and child development की सरकारी वेबसाइट है, यानी कि महिला एवं बाल विकास मंत्रालय की सरकारी वेबसाइट है। और यहाँ पर उन्होंने क्लियरली Beti bachao beti padhao के नाम पर चलाई जा रही फर्जी योजनाओं के खिलाफ आपको चेतावनी दी है। दोस्तों, आपने हाल ही में 2 लाख रुपए की योजना के बारे में सुना होगा। आपने सुना होगा कि सरकार हर घर में हर बेटी को 2-2 लाख रुपए दे रही है Beti bachao beti padhao के नाम पर, लेकिन आपने किसी भी तरह का कोई नोटिफिकेशन नहीं देखा होगा। सरकार की तरफ से कोई घोषणा, कोई सूचना, कोई नोटिफिकेशन आपने नहीं देखा होगा, ना ही सुना होगा। लेकिन यहाँ पर सरकारी वेबसाइट पर क्लियरली आपको Beti bachao beti padhao के नाम पर चलाई जा रही फर्जी योजनाओं के खिलाफ आपको बचने की चेतावनी दे दी गई है। यहाँ पर सरकारी वेबसाइट के ऊपर सरकार ने आपको इस तरह की चेतावनी दी है दोस्तों, और एक नोटिफिकेशन भी आपके लिए यहाँ पर सरकार ने दिया है। देखिए, मैं आपको यहाँ पर दिखाने की कोशिश करता हूँ, आप भी इसे पढ़ने की कोशिश कीजिए। देखिए, यह आपको आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा। भारत सरकार के महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के संज्ञान में यह आया है कि कुछ अनाधिकृत साइटें, संगठन, एनजीओ Beti bachao beti padhao योजना के तहत नगद प्रोत्साहन के नाम पर फॉर्म वितरित कर रहे हैं। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि भारत सरकार के भी नोटिस में पहले आ चुका है कि इस तरह के जो फर्जी जो बीच बीच में इस योजना के अंदर जो इसका मिसयूज़ हो रहा है, Beti bachao beti padhao के नाम पर कुछ साइटें, संगठन फर्जी तरह से आपसे फॉर्म भरवाते हैं और आपका प्राइवेट डाटा जो है वो इधर से उधर मंगा लेते हैं। जैसे कि आपसे योजना में फॉर्म भरवाया जाता है और उसके साथ साथ आपसे आपका आधार कार्ड और कुछ डॉक्यूमेंट भी मांगे जाते हैं। यहाँ पर क्लियरली गवर्नमेंट ने ये भी कहा है कि देखिए, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि सरकार ने यहाँ पर क्लियरली कहा है कि ये सलाह दी जाती है कि वे इस संबंध में अपने व्यक्तिगत विवरण को किसी के साथ भी साझा ना करें। देखिए, यहाँ पे क्लियरली आपसे बताया गया है। और दोस्तों, मेरठ, मुजफ्फरनगर और लखनऊ जैसे कई शहरों में, कई ज़िलों में भी पहले इस तरह की घटनाएं आ चुकी हैं और इस बारे में एफआईआर भी दर्ज हो चुकी हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर आपको बचने के लिए क्लियरली सरकार ने अपने सरकारी वेबसाइट पर इस तरह का ये नोटिफिकेशन दे दिया है। Beti bachao beti padhao के नाम पर जो फर्जी योजना चल रही है उससे बचने की आपको चेतावनी दी है दोस्तों, और वो इसीलिए दी है ताकि आप सतर्क हो जाएं और आप इस तरह की फर्जी योजनाओं में अपना पर्सनल जो आप अपना डाटा इधर से उधर साझा ना करें। तो दोस्तों इस वीडियो को बनाने का मकसद यही था, क्योंकि सभी लोगों के मन में ये सवाल है कि ये योजना जो अभी बीच में आई है कि 2 लाख रुपए सरकार देगी या नहीं, तो आपको यही बताना चाहूँगा कि सरकार ने इसका कोई भी नोटिफिकेशन, सूचना या घोषणा नहीं करी है। बस ये सुनी सुनाई बात है, आप इस पर यकीन करें या ना करें ये आपके ऊपर डिपेंड है। लेकिन सरकार ने यह क्लियरली कहा है कि आप Beti bachao beti padhao के नाम पर जो फर्जी योजनाएं चल रही हैं उनसे आप बचकर रहिए। तो दोस्तों ये जानकारी आपको कैसे लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों परिवार के साथ शेयर कीजिए ताकि वो भी इससे बचें। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान पर टच करके और उसके बाद घंटी के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको हमारे बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलती रहें। ये बिल्कुल फ्री होता है और आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।